हलो फ्रेंट्स वेलकम टू अवर यूटूब चैनल रॉबिन बुटिक फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा वी कॉलर नैक कैसे बनाया जाता है बहुत ही असान तरीकी से और फ्रेंट्स साथी साथ में आपको ये भी बता दूँ अगर आप स्टीचिंग का शोक रखते हो तो आप हमारा ओनलाइन स्टीचिंग कोर्स भी जोइन कर सकते हो इस क्रीन के उपर आपको नंबर दिखाए दे रहे होंगे इन नंबर पर कॉल करके पूरे कोर्स की डिटेल्स आप ले सकते हो और आप हमें इंस्टागाम पर भी फॉलो कर सकते हो लिंक आपको डिस्क्रिस्ट्रिम डॉक्स में मिल जाएगा तो फ्रेंट्स अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया तो फ्रेंट्स जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास यह एक रफली सूट है और इसके अंदर मैं बनाने जा रहा हूँ दोस्तो वी कोलर नैक क्य bueno डूस ahordata यहां फिर जो blouse होता है उसकी कटिंग कैसे की जाती है इस सब्सक्राइब से जो पार्त होता है इसके जो बड़ा लेने का कारण यह होता है कि सेकर आपका पीछी तरफ नहीं जाता अब दोस्तों सबसे पहले आपको उठाने आगे वाले पार्ट को यह देखिए आगे वाले पार्ट में हम जो वी कोला बनाएंगे तो सबसे पहले इसमें करेंगे हैं मार्किंग आपको लेना ओता है यह तो अधर से दखिए इदर से डाइंच इदर से लेकिन दोस्तों आगर किसी की गरता हो वाले मोटी गरता है उसकी गरता है 18 19 20 हो उसके लिए आप यह धाई की जगह दोस्तों आप तीन इंच इदर से और तीन इदर से ले सकते हो देकर मीडियम साइज के लिए आपको क्या करना है यह देखिए धाइच के मार्कर लगा रहा हूं बिल्कु सीधा लेना है दाइच इस प्रकार से और धाइच ही आपको चुड़ाई लेनी है को मिलाकर धाइंच लंबाई और गाइंच इसकी चुड़ाई लेनी है मीडियम साइज गले के लिए देखिए इसके बाद एक एरो का निशान लगाना इस प्रकार से बिल्कुल राउंड में आपको इस प्रकार इस एरो को निशान के कोडिंग इसकी गुलाई कर देनी है यह देखिए अब इसकी आगे से करेंगे गुलाई क्योंकि दोस्तों को लवाला जाओ पीछे से पैक होता है उसकी आपको जो लंबाई रखनी और रखनी साड़े साथ के अपको प्रकासे के निशान लगा देता हूं तो आप देख सकते हो एक इंच का जो मैंने निशान लगा है और बिल्कुल पॉइंट पर जाकि मैंने इसकी जो है मार्किंग कर लिए अब फ्रेंट्स यह जो मार्किंग है आपको जब भी वीगल बनाना है तो कपड़े पर नहीं काटना यह मैंने केवल आपको रफली समझा देखना है तो क्रोस में इसको ना प्रेंगे यहां से लेकर जो मार्किंग करी है मैं यहां से लेकर यह तक यह बंड़ा टॉटल 5.5 इंच तो आपको करना के है सबसे पहले एक निशान इदर लगाना है एक इंच पर और साड़े-पांच इंच आरा है वहाँ पर हो पर आपको सीधा एक निशान लगाना है इदर से आपको एक इंच और इस को इस प्रकार से पॉइंट टू पॉइंट मिलाना आपको यह देखें अब यह मार्क करा है इस मार्क पर करनी है आपको कटिंग इस प्रकार से हमारा वी गला है जो कट जाएगा और जो एक्स्टा जो बुकरम आपको निजर आरी नीचे से दोस्तों इसको इस प्रकार से राउंड में गुमात पर जमाते हैं तो फ्रेंट्स आप देख सकते हो इस गल्यों को मैंने कपड़े पर सेट कर लिया बीच से जो दूरी रखिया है मैंने दो इंच आप इसके बाद दोस्तों यह देखिए जो मेन हमारा जो फ्रेंट वाला पार्ट है इसको रखना करना आपको रखना बिल्कु सेंटर में लगानी है तांकि गला इदर दर ना भागे उसके बाद दोस्तों सैड़ की साही लगा कर इसको हम जैसे नौम्बर गला बनाते हैं वैसे इसको बना लेंगे तो यह सारा प्रोसीजर मैं आपको दिखाता हूं मशीन पर देख सकते हो इस तरह से कम बने कर लिया है सैट अब बीच जो भी मारजन की हम करेंगे कटिंग कर्ली है बस आपको आदा इंचा मारजन रखना है और यह कि बिलकुल कट आपको इस प्रकार से लगाना है तांकि आपको सलाई ना कट जाए यह तक आपको क्रोणी करनी उसके कि अमृष के बाद ये जो आपका जो गला है अंदर की तरफ इस परकार से चलाजाएगा यह इडिख़ें आपको दिखा जाता हो और बहुत असानी से अपकाltice एक प्रकार से बन जाता है और यह जो कॉर्णर इस पर थोड़ा सा नाखूं से प्रैस कर ले ताकिस की जो कॉर्णर है जो ट्रैंगल हो अची तरह से इसकी शेप नज़र आए विदिखिए दोस्त वैगला बन चुका है विगला बनाने के बाद अब आप को करना क्या है अपन चोई कोई लेस लगा सकते हो इसको अच्छा लुक देने के लिए तो फ्रेंट्स आज कर ये देखिए लैस है बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है और किसी भी तरह के सूट पर बहुत असानी सी लग भी जाती है इसको लगाने का तरीका देखें दोस्तों क्या है आ तो दोस्तों लेस लगाना बिल्कुल असान है जो कि हमने लगा ली है अब इसका जो है तीरह हम जोड़ते हैं तो तीरह जोड़ने के लिए देखिए यह है इसका बैक पोर्शन को आपको इस प्रकार से रखना है और यह जो हमारा फ्रेंट वाला पार्ट है इसको रखना इ है यह देखिए आदा इंच के मार जान देते हुए तो फ्रेंड्स की जो स्लइय है इसको हमने लगा लिया है अब इसके लिए कोलर की कटिंग कैसे करनी आई चलताव काउंटर पर तो फ्रेंड़ की शोल्टर की स्लइय लगाने के बाद अब इसका जो कोलर का मेजरेमेंट चूब को कैसे लेना यां से लेकर को तोटल या तक कितنا रहा है टोटल दोस्तों यहां से लेकर आ पकते हैं अगर आपको अछी फिनिशिंग चाहिए उसके लिए दूस्तों मेरे पास ही पेपर पेस्टिंगे देखिए यह पेस्टिंग है और इसको अधर से प्रकार से फोल्ड करने के बाद सबसे पहले दोस्तों आपको एक प्रकार से सीदा निशान लगाना यह देखिए क्योंकि हमारी जो बैन है बैन का साइज है बारा इंच तो बारा कादा कितना होता है वह होता है च्छे पर सीधा एक निशान लगाना आपको इस प्रकार से यह देखें और इस जगए से लगभग आपको धाई यहां फिर पूरे तीन इंच तक तक बिल्कुत सीधा आना है यह यहां से जो गुलाई के लिए दूरी रखनी हो रखनी है अब दोस्तों यह जो गुलाई के हिसाब से एक पार इसको दुबारा नापना होगा च्छेंच कहां पर आ रहा है यह देखिए च्छेंच यहां पर है और इसी गुलाई के हिसाब से यह देखिए हमने इंच टेप क दोस्तों आपको इसमें शेप देनी है देखें तो यह होता होगे दोस्तों हमारी बैंट टोटल गोलाई में छेंच अब इसके हम करते हैं कटिंग अब दोस्तों यह जो निशान है इस निशान पर तो हमारी बैंट फिक्स आएगी लेकिन फिर भी कोई डाउट ना रह जाए उसके लिए आपको दुबारे इसको एक बार चेक करने का तरीका क्या है इसको ऐसे कैसे रखना है और यह जो हमारा कॉलर है इसको एक बार दुबार पिस देगे पर यह कट जाएगी हमारे जो निशान थे बिल्कुस सही थे अब इस निशान पर आपको दोस्तों इस प्रकार से यह देखिए इसमें देनी हल्की से गुलाई उपर की तरफ यह देखें तो अब आप देखें इस प्रकार से जो बैन है बैन की हमने कटिंग कर अब इसको दोस्तों सबसे पहले चिपकाते हैं कपड़े के उपर प्रेस के साथ शाइनी वाला जईससा नीचे रखना है इसको पर प्रेस से यह चिपक जाएगा फ्रेंट्स यह देखिए इस प्रकार से प्रेस करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा मारजन यह वाला इसको अब फ्रेंट्स यह देखिए इसको अचीते पैस से आप बैठा सकते हो अगर प्रेस नहीं करना चाहते तो आप इस पर डारेक्ट शिलाही लगा के भी इसको बैठा सकते हो अब इसके बाद शिलायी होता है इसमें आदा इंच का मारजन लेते हुए आपको इस बैन को लगानी कपड़े के साथ शब जड़ में और रe लगाने के बाद में पेंड लगाने के बाद आब नीचे कपड़ के बराबर बराबर आपको काटना ये देखिए इदर से भी आपको बस आदा इंच के करीब ही मार जाना रखना ज्यादा नहीं रखना जहां पर गुलाई है गुलाई वाले पहलकी से कट लगा दें अब इस प्रकार से करें सीधा अब आप देखें बैन की जो फिनिशिंग आप देख सकते हैं पेस्टिंग से कितना गजब इसका लुक आता है थोड़ी सा बस नाकूं से इदर हलके लगी प्रेस कर लें ताकि इदर वाला जो कपड़ा है यह अराम से इस पर सैट हो सके हैं अब इस बैन को लगाने का जो तर यह देखें इसको करने पहले सीधा इस प्रकार से ठीक है और यह देखिए इस प्रकार से आपको लगाना है यह जो बैन है बैन को रखना सीधा और कुरती को रखना उल्टा और इस जगे से अब मैं आपको यह बताता हूं फ्रेंट्स यह जो जगे थी हलकिस यहां से मैंने को बैन को रखना सीधा और कुड़ते को रखना इलता और यहांसे स्टार्टिंग करनी आपको बैंग यहां से स्टार्ट करें गए और साथ-साथ में दोस्तों इसको राउंड इस सलहाए लगाता है जाएंगे इसके लिए चलते हैं मशीन पर अपको बरकार से देखें बिल्कूर हो यह से दोनों को ओरनिको कि आपस मिलाने आपको बैंड का कोड़नर भी और यह जो गले का ओरो इस प्रकार से आप ko तरह करनी लग जाएगी तो अब देख से तो बैन हमारी बिल्कुल परफेक्ट जो है इसके साथ आच चुकी है और बस इस कोर्णों पर पहुंचके आपको उसी तरह से लगानी है जैसे आपने शुरुवात में लगाई थी यह देखे तो इस प्रकार से कट में इसमें लगा लिये हैं क देख सकते हुए जो मारजाने सारा ये अंदर की तरफ इस प्रकार से जाएगा और जो बैन की जो शेप है दोस्तों इस प्रकार से आपको नजर आएगी यह देखें अब इसमें जो लास्ट वाली जो सिलाई है वो किस प्रकार से लगेगी सारा का सारा जो मारजाने आप द बंदर करते हैं तो फ्रेंट्स आप देख सकते हो लास्ट की स्लेय लगाने के बाद हमारा जो वी कोलर नेक बिरकुल रैडी है बस इसमें थोड़ा सा काम रहा कर प्रेस का प्रेस करने के बाद जो भी इसके छोटी मोटी कमी होती है दोस्तों जैसे सेलवटी होती है छोड़ी तेधी मेरी आज की वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि वी कोलरनेक कैसे बनाया जाता है अगर आपको वीडियो चुल अच्छी लगी हो लाइक करें चैनल पर पहली बारे तो पली चैनल को सब्सकाइब करें और हमें सपोर्ट करें थेंक्यों बैलीबच